Welcome to YouTube channel GK GS with Manish sir. मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको फिर से GEOGRAPHY के 50 महत्वपूर्ण प्रश्न कराऊंगा और ये हमारा तीसरा प्रश्न दोस्तों है जिसमें आपके कुल GEOGRAPHY के 150 प्रश्न कंप्लीट हो जाएंगे, जो आपके किसी भी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो आइए मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, हम शुरू करते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो हमारा पहला प्रश्न है वह प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है कौन सा? तो विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप दोस्तों एशिया है। दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है एशिया और सबसे छोटा जो है वो ऑस्ट्रेलिया है। देखो दोस्तों, ये घटते क्रम में दोस्तों मैं यहाँ पे टाइप किया हूँ, एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अंटार्कटिका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया। मेरे दोस्तों महाद्वीप जो दोस्तों हैं वो कितने हैं? 7 महाद्वीप हैं जो प्लेट विवर्तनीकरण क्रिया के द्वारा अलग हुए हैं। अब दोस्तों यहाँ से एक और प्रश्न बनता है कि प्लेट विवर्तनीकरण का सिद्धांत किसने दिया था? हैरी हेंस ने दिया था। तो सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया है। उसके बाद कौन है? अफ्रीका। अफ्रीका के बाद अफ्रीका, फिर उत्तरी अमेरिका। उत्तरी अमेरिका के बाद दोस्तों दक्षिणी अमेरिका में जाना आप। दक्षिणी अमेरिका के बाद दोस्तों अंटार्कटिका, फिर यूरोप और फिर ऑस्ट्रेलिया। मेरे लाल एवं लालियों, मेरे प्यारे दोस्तों, अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? निम्नलिखित में दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि, देखो दोस्तों ऑप्शन के अकॉर्डिंग दोस्तों बताना है। आपको पता है कि क्षेत्रफल में सबसे छोटा जो दोस्तों है वो ऑस्ट्रेलिया है, लेकिन दोस्तों यहाँ ऑप्शन के अकॉर्डिंग दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा कि यूरोप दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टिकोण से सबसे छोटा महाद्वीप है। मेरे प्यारे दोस्तों जरा आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर दो महाद्वीपों के घटते क्रम में दोस्तों नाम, ये आप बता दो कमेंट बॉक्स में। मेरे दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जानते हैं? ऐसा कौन सा महाद्वीप है जिसे श्वेत महाद्वीप के नाम से जानते हैं? तो अंटार्कटिक महाद्वीप, अंटार्कटिका महाद्वीप को मेरे लाल एवं लालियों श्वेत महाद्वीप के नाम से जानते हैं। कौन से महाद्वीप को दोस्तों? तो अंटार्कटिका महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जानते हैं। मेरे दोस्तों सबसे बड़ा महाद्वीप दोस्तों कौन सा है? तो क्या बोलोगे आप? एशिया है। दोस्तों एशिया के बाद दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है मेरे लाल एवं लालियों? तो अफ्रीका है। कौन सा है दोस्तों? अफ्रीका। और सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है मेरे लाल एवं लालियों? तो ऑस्ट्रेलिया है सबसे छोटा महाद्वीप। मेरे दोस्तों अगर कोई आपसे पूछे कि जनसंख्या के अकॉर्डिंग सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है, जनसंख्या के अकॉर्डिंग सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है, तो इसका जवाब दोस्तों आप दे दो कमेंट बॉक्स में कि जनसंख्या के अकॉर्डिंग सबसे बड़ा महाद्वीप जो है वो कौन सा है। दोस्तों अगले प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न मेरे दोस्तों क्या है देखते हैं, किस महाद्वीप को प्रायद्वीपीय महाद्वीप के नाम से जानते हैं? ऐसा कौन सा दोस्तों महाद्वीप है जिसे बोलते हैं प्रायद्वीपीय महाद्वीप? मेरे दोस्तों मैंने क्या पूछा आपसे कि ऐसा कौन सा महाद्वीप है जिसे कहा गया है प्रायद्वीपीय महाद्वीप। दोस्तों।
क्या कहा गया है? प्रायद्वीपीय महाद्वीप दोस्तों, तो यूरोप महाद्वीप को कहा गया है प्रायद्वीपीय महाद्वीप। किसे कहा गया है प्रायद्वीपीय महाद्वीप? तो यूरोप महाद्वीप को कहा गया है प्रायद्वीपीय महाद्वीप। और सबसे बड़ा महाद्वीप मेरे दोस्तों कौन सा है? तो आप क्या बोलोगे, सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया है। उसके बाद कौन सा है? अफ्रीका दोस्तों। उसके बाद दोस्तों कौन सा है? अफ्रीका के बाद मेरे लाल एवं लालियों कौन सा है? तो आप बताओ कमेंट बॉक्स में। दोस्तों अब यूरोप महाद्वीप दोस्तों, यूरोप का सबसे बड़ा नगर जो है वो लंदन है, याद रखना। मेरे दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्यासी भूमि का महाद्वीप किसे कहा गया है? तो ऑस्ट्रेलिया को कहा गया है प्यासी भूमि का महाद्वीप दोस्तों। किसे कहा गया है प्यासी भूमि का महाद्वीप? तो ऑस्ट्रेलिया को कहा गया है प्यासी भूमि का महाद्वीप मेरे लाल एवं लालियों। और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप दोस्तों सबसे छोटा महाद्वीप है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप दोस्तों क्या है? तो सबसे छोटा। सबसे बड़ा कौन सा है दोस्तों? तो एशिया महाद्वीप दोस्तों सबसे बड़ा महाद्वीप है। दोस्तों देखो अगले प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं मेरे लाल एवं लालियों। तो हमारा अगला प्रश्न है, किस महाद्वीप को नई दुनिया के नाम से जानते हैं? ऐसा कौन सा महाद्वीप है जिसे नई दुनिया के नाम से जानते हैं? तो क्या बोलोगे मेरे लाल एवं लालियों आप? तो नई दुनिया के नाम से मेरे दोस्तों जानते हैं उत्तरी अमेरिका को। किसे कहते हैं नई दुनिया? तो उत्तरी अमेरिका को। और सबसे बड़ा आर्द्र महाद्वीप दोस्तों जो है आपका ये दक्षिण अमेरिका है। दक्षिण अमेरिका को दोस्तों सांपों का महाद्वीप कहते हैं। और पक्षियों का महाद्वीप दोस्तों किसे कहते हैं? तो दक्षिण अमेरिका को ही पक्षियों का महाद्वीप के नाम से जानते हैं। और उत्तरी अमेरिका को क्या बोलते हैं दोस्तों? तो नई दुनिया के नाम से जानते हैं उत्तरी अमेरिका को। किसे कहते हैं दोस्तों नई दुनिया? तो दोस्तों उत्तरी अमेरिका को कहते हैं नई दुनिया। और दोस्तों अमेरिका का नाम तो दोस्तों पड़ा था वो अमेरिगो वेस्पुसी के नाम पर पड़ा था। मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, हमारा सातवां प्रश्न है, किस महाद्वीप को मानव का घर कहते हैं? तो एशिया महाद्वीप को मानव का घर कहते हैं। और मैंने अभी तुरंत बताया कि उत्तरी अमेरिका को क्या कहते हैं, तो उत्तरी अमेरिका को दोस्तों नई दुनिया के नाम से जानते हैं। दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, किस महाद्वीप को विकास की अधिक संभावनाओं की विद्यमानता के कारण भविष्य का भंडार गृह कहा गया है? तो एशिया को दोस्तों। और एशिया को मानवों का घर भी कहा गया एशिया को, क्योंकि एशिया में दोस्तों सर्वाधिक जनसंख्या जो आपका है ये कौन से महाद्वीप में है? तो आप क्या बोलोगे? एशिया महाद्वीप में दोस्तों सर्वाधिक दोस्तों जनसंख्या है, इसीलिए एशिया महाद्वीप को मानवों का घर भी कहा गया है मेरे प्यारे लाले एवं लालियों। तो मेरे प्यारे दोस्तों ऑस्ट्रेलिया महा ऑस्ट्रेलिया दोस्तों ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप सबसे छोटा महाद्वीप है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, किस महाद्वीप की संरचना अंग्रेजी के एस अक्षर की तरह है? ऐसा कौन सा महाद्वीप है जिसकी संरचना अंग्रेजी के एक एस अक्षर के जैसी है? तो ये आप बताओ दोस्तों कमेंट बॉक्स में कि ऐसी कौन सी महाद्वीप है जिसकी संरचना अंग्रेजी के एस अक्षर जैसी है। दोस्तों अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में कौन सा महासागर एशिया के पूरब में स्थित है? दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा महासागर है जो एशिया के किधर है दोस्तों? तो एशिया के पूरब में दोस्तों कौन सा महासागर है? तो एशिया के पूरब में है प्रशांत महासागर। क्या बोलोगे दोस्तों आप? एशिया के पूरब में प्रशांत महासागर। देखो दोस्तों, एशिया के पूरब में आपका है कौन सा महासागर? तो पूरब में है प्रशांत महासागर मेरे दोस्तों। एशिया के उत्तर में है आर्कटिक महासागर और दक्षिण में है हिंद महासागर। पश्चिम में दोस्तों यूराल पर्वत, कैस्पियन सागर, काला सागर और भूमध्य सागर एशिया और यूरोप को अलग करती है। तो मैंने क्या बोला? एशिया के पूरब में कौन सा महासागर है? प्रशांत महासागर है दोस्तों। दोस्तों उत्तर में क्या है दोस्तों? तो उत्तर में मेरे आर्कटिक महासागर है और दक्षिण में क्या है? तो हिंद महासागर है मेरे दोस्तों। मेरे दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, स्वेज नहर एशिया को किस महाद्वीप से जोड़ती है? स्वेज नहर दोस्तों एशिया को अफ्रीका से जोड़ती है। स्वेज नहर दोस्तों एशिया को किस महाद्वीप से जोड़ती है? तो क्या बोलोगे? स्वेज नहर एशिया को अफ्रीका से जोड़ती है मेरे लाल एवं लालियों, और अफ्रीका को कहते हैं अंध महाद्वीप। दोस्तों यूरोप को क्या कहते हैं? अभी मैंने तुरंत बताया था कि यूरोप महाद्वीप का अन्य नाम क्या है, ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। हमारा दोस्तों अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? दोस्तों विश्व की सबसे गहरी झील, मैंने क्या बोला कि विश्व की सबसे गहरी झील जो है यह है बैकाल झील, और ये एशिया महाद्वीप में ही आता है। विश्व की सबसे गहरी झील बैकाल झील जो रूस में है। और अगर इसकी गहराई के बारे में बात की जाए तो 1632 मीटर दोस्तों, 1632 मीटर इसकी गहराई है। मेरे दोस्तों कैस्पियन सागर के बारे में याद रखना कि विश्व की सबसे बड़ी झील जो है ये कैस्पियन सागर झील है। विश्व का सबसे अधिक लवणीय झील वान झील है जो तुर्की में है दोस्तों। तो मैंने क्या बोला, विश्व की सबसे गहरी झील बैकाल झील रूस में है। विश्व की सबसे बड़ी झील कैस्पियन सागर झील दोस्तों है, और विश्व में सर्वाधिक लवणता वाला झील वान झील है जो तुर्की में है। दुनिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। मेरे दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे ठंडा स्थान वर्खोयांस्क यह किस देश में स्थित है? विश्व का सबसे ठंडा स्थान दोस्तों कौन सा है? तो वर्खोयांस्क है, और वर्खोयांस्क जो दोस्तों है ये रूस में है, और यहाँ का टेम्परेचर दोस्तों होता है minus sixty eight degree Celsius. दोस्तों क्या होता है? Minus sixty eight degree Celsius. अब दोस्तों रूस में है तो दोस्तों रूस की राजधानी क्या है? मास्को है। रूस की करेंसी क्या है? रशियन रूबल। और रूस के राष्ट्रपति कौन है दोस्तों? तो रूस के राष्ट्रपति है व्लादिमीर पुतिन। दोस्तों जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो है, और जापान की करेंसी येन है। चीन की राजधानी बीजिंग है और चीन की करेंसी क्या है? तो रेनमिनबी। बांग्लादेश की राजधानी ढाका है और करेंसी क्या है? तो टाका है मेरे दोस्तों।
मेरे प्यारे दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, एशिया का सबसे छोटा देश कौन सा है? मेरे दोस्तों, एशिया का सबसे बड़ा देश जो है वो चीन है और सबसे छोटा जो है ये मालद्वीप है। एशिया का सबसे छोटा देश कौन सा है दोस्तों? तो मालद्वीप है एशिया का सबसे छोटा देश। और सबसे बड़ा देश दोस्तों कौन सा है? तो चीन है। अगर मैं पूछूं कि विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश कौन सा है, तो सिंगापुर है, जो एशिया में ही है दोस्तों। दोस्तों अगर कजाकिस्तान के बारे में बात किया जाए तो कजाकिस्तान से दोस्तों एक प्रश्न याद रखना कि स्थल रुद्र देश दोस्तों, स्थल रुद्र देश में सबसे बड़ा देश जो दोस्तों है ये कजाकिस्तान है। ये एशिया कॉन्टिनेंट में आता है, लेकिन विश्व का सबसे बड़ा स्थल रुद्र देश जो आपका है वो कजाकिस्तान ही है। ये नेपाल भी दोस्तों स्थल रुद्र देश ही है, मतलब चारों तरफ से भूमि से घिरा हुआ देश नेपाल भी है। मेरे प्यारे लाली पम लालियो, हमारा पंद्रहवां प्रश्न है, महाबेली गंगा किस देश की सबसे लंबी नदी है? महाबेली गंगा दोस्तों कौन से देश की सबसे लंबी नदी है? तो श्रीलंका की सबसे लंबी नदी है महावेली गंगा दोस्तों। श्रीलंका की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो महाबली, महाबेली गंगा मेरे लाल एवं लालियो। मेरे प्यारे दोस्तों, अगले प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, विश्व में सर्वाधिक मछली पकड़ने वाला देश कौन सा है? मैंने क्या बोला मेरे लाल एवं लालियों कि विश्व में सर्वाधिक मछली पकड़ने वाला देश दोस्तों कौन सा है? तो चाइना दोस्तों, चीन है विश्व में सर्वाधिक मछली पकड़ने वाला देश। दोस्तों विश्व में सर्वाधिक समाचार पत्र पढ़ने वाला देश जो है जो आपका है वो हांगकांग है। मेरे लाल एवं लालियों, विश्व में सर्वाधिक डाकघर वाला देश जो आपका है वो भारत है दोस्तों। और जापान दोस्तों, जौ से जापान, जौ से जलियान, जलियान बनाने वाला दोस्तों विश्व में सर्वाधिक जलियान जो बनाता है वो जापान। चीन दोस्तों सबसे सर्वाधिक मछली पकड़ता है, भारत में सर्वाधिक डाकघर है और हांगकांग के लोग दोस्तों सर्वाधिक समाचार पत्र पढ़ने वाले लोग हैं विश्व में मेरे लाल एवं लालियों। मेरे प्यारे दोस्तों, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कौन सी नदी प्रशांत महासागर में नहीं गिरती है? मेरे दोस्तों प्रशांत महासागर दुनिया का सबसे बड़ा महासागर है और दोस्तों इसमें कौन सी नदी इन नदी में से नहीं गिरती है? तो याद रखना दोस्तों, हांगहो नदी। कौन सा दोस्तों? हांगहो, आमूर और यांगसी टीक्यांग, ये तीनों जो गिरती है ये प्रशांत महासागर में गिरती है। और दोस्तों लीना नदी जो आपका है ये आर्कटिक महासागर में गिरती है, लीना नदी दोस्तों। और दोस्तों याद रखना आर्कटिक महासागर में गिरने वाली एशिया की नदी कौन कौन सी है? तो लीना है, ओबे है और येनसी है। लीना, ओबे और येनसी नदी ये गिरती है आर्कटिक महासागर में। दोस्तों आर्कटिक महासागर का मुहाना जो है ना वो शीत ऋतु में क्या होता है? तो जम जाता है मेरे प्यारे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, माउंट एवरेस्ट को कोलोलंगमा, माउंट एवरेस्ट को कोलोलंगमा अर्थात बर्फ की देवी कहाँ कहते हैं? तो माउंट एवरेस्ट को कोलोलंगमा कहा गया है तिब्बत में। नेपाल में दोस्तों कहा गया है सागर माथा। नेपाल में क्या कहा गया? सागर माथा दोस्तों। माउंट एवरेस्ट का अन्य नाम चोटी पंद्रह भी है और माउंट एवरेस्ट को पृथ्वी का तीसरा ध्रुव के नाम से भी जानते हैं मेरे लाल एवं लाली हो। तो माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? अठासी उनचास दोस्तों, अठासी अठासी उनचास मीटर जो आपका है ये माउंट एवरेस्ट की दोस्तों ऊंचाई है। माउंट एवरेस्ट किस देश में है? तो नेपाल में है माउंट एवरेस्ट, याद रखना। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, माउंट एवरेस्ट पर सर्वप्रथम एडवर्ड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे ने कब विजय प्राप्त की थी? सबसे पहले जानते हैं एडवर्ड हिलेरी जो थे वो न्यूजीलैंड के थे और तेंजिंग नोर्गे अपने प्यारे देश भारत के थे। तो मेरे दोस्तों, एडवर्ड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे माउंट एवरेस्ट पर विजय कब प्राप्त किए थे? तो याद रखना मेरे लाल एवं लालियो, 1953 में प्राप्त किए थे। कब किए थे दोस्तों प्राप्त? तो 1953 में मेरे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों देखो, माउंट एवरेस्ट पर जाने वाले प्रथम व्यक्ति एडवर्ड हिलेरी थे और तेंजिंग नोर्गे थे। माउंट एवरेस्ट पर दो जार, दो बार जाने वाले व्यक्ति थे नोआम गोमबू। माउंट एवरेस्ट पर जाने वाली प्रथम महिला थी जुनको तेबई जो जापान की थी। और माउंट एवरेस्ट पर जाने वाले प्रथम भारतीय भारतीय महिला जो थी वो बछेंद्री पाल थी दोस्तों। बछेंद्री पाल माउंट एवरेस्ट पर 1984 में गई थी। माउंट एवरेस्ट पर सर्वाधिक बार जाने वाली जो व्यक्ति है वो है कौमी रीता शेरपा दोस्तों। ये पहली बार उन्नीस सौ चौरानवे में गई थी और अभी दोस्तों हाल ही में उनतीसवीं बार गई है ये माउंट एवरेस्ट पर। हमारा अगला प्रश्न दोस्तों है, माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त करने वाली पहली महिला जुनको तेबई यह किस देश की है? दोस्तों जुनको दोस्तों जुनको तेबई, जौ से जुनको, जौ से जापान। दोस्तों जुनको तेबई कहाँ की है? तो जापान की है। मेरे दोस्तों जुनको तेबई कब गई थी माउंट एवरेस्ट पर? तो 1975 में गई थी। और जरा आप बता दो दोस्तों कमेंट बॉक्स में कि माउंट एवरेस्ट को सागर माथा किस देश में कहते हैं, तो ये बताओ आप कमेंट बॉक्स में। मेरे दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, एशिया का सबसे घना बसा द्वीप कौन सा है? एशिया का दोस्तों सबसे घना बसा द्वीप जो है वो कौन सा है? तो क्या बोलोगे दोस्तों आप? जावा। जावा दोस्तों इंडोनेशिया का द्वीप है और एशिया का सबसे घना बसा द्वीप जो दोस्तों आपका है ये कौन सा है? तो जावा है। मेरे दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, एशिया की सबसे लंबी रेल सुरंग सिकन रेल सुरंग किस देश में? सिकन दोस्तों, सिकन नौ जापान। सिकन रेल सुरंग कहाँ है दोस्तों? जापान में है सिकन रेल सुरंग, जिसकी लंबाई तिरपन दशमलव आठ पाँच किलोमीटर है दोस्तों। चीन दोस्तों, दोस्तों चीन सर्वाधिक मछली पकड़ने वाला देश। दोस्तों भारत के बारे में तो मैंने बताया था, सर्वाधिक दोस्तों सर्वाधिक डाकघर वाला देश कौन सा है? तो भारत है मेरे लाल एवं लालियों। सर्वाधिक डाकघर वाला देश कौन सा है मेरे दोस्तों? तो भारत है मेरे दोस्तों। और सिंगापुर के बारे में मैंने बताया था कि विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश जो है वो कौन सा है? तो सिंगापुर है मेरे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों चीन के राष्ट्रपति कौन है ये आप बताओ मेरे दोस्तों कमेंट बॉक्स में कि चीन के राष्ट्रपति का नाम क्या है। मेरे प्यारे दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, सहतूत की पत्तियों पर दोस्तों, कहाँ पर दोस्तों? तो सहतूत की पत्तियों पर पाले गए रेशम के कीड़ों से प्राप्त कच्चा रेशम उत्पादन करने में विश्व में प्रथम देश कौन सा है? सहतूत की पत्तियों पर पाले गए रेशम के कीड़ों से प्राप्त कच्चा रेशम उत्पादन में विश्व में कौन प्रथम है दोस्तों? तो याद रखना मेरे लाल एवं लालियो, जापान है प्रथम और जापान सर्वाधिक जलयान बनाता है।
माउंट एवरेस्ट पर जाने वाली प्रथम महिला जुनको तेवई जो जापान की थी। मैंने तुरंत बताया था कि जुनको तेवई कब गई थी माउंट एवरेस्ट पर, तो ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में मेरे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारा चौबीसवां प्रश्न है, विश्व में सर्वाधिक रबर उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? विश्व में सर्वाधिक रबर उत्पादन करने वाला देश दोस्तों थाईलैंड है। और शहतूत की पत्तियों पर पाले गए रेशम कीड़ों में, रेशम कीड़ों से प्राप्त करने में, रेशम कीड़ों से प्राप्त करने में दोस्तों कच्चा रेशम प्राप्त करने में कौन प्रथम है? तो जापान है। जापान सर्वाधिक जलयान बनाता है। दोस्तों थाईलैंड विश्व में सर्वाधिक रबर का उत्पादन करता है। दोस्तों भारत सर्वाधिक डाकघर वाला देश है और चीन सर्वाधिक मछली पकड़ता है चीन दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा पच्चीसवां प्रश्न है, विश्व में सिंचाई नहरों का सबसे बड़ा जाल किस देश में है? तो विश्व में सिंचाई नहरों का सबसे बड़ा जाल जो है वो पाकिस्तान में है दोस्तों। कहाँ पर है? पाकिस्तान में है मेरे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों, इन चार ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे। इस चारों ऑप्शन में दोस्तों ऐसा कौन सा देश है दोस्तों जो स्थल रुद्र देश है, ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, येलो रिवर का उद्गम स्थल क्या है? तो येलो रिवर दोस्तों ये जो निकलती है ना, ये कनलून पर्वत से निकलती है। कहाँ से निकलती है? कनलून पर्वत से निकलती है। इसी येलो रिवर को हांगहो नदी के नाम से भी जानते हैं और इसी हांगहो को चीन का शोक बोलते हैं। तो हांगहो नदी या येलो रिवर कहाँ से निकलती है? तो कुनलून पर्वत से निकलती है। और ये गिरती कहाँ है? तो पोहाई की खाड़ी में गिर जाती है। कहाँ गिरती है मेरे लाल एवं लाली हो? तो पोहाई की खाड़ी में यह गिर जाती है। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, किस देश में थ्री गॉर्ज डैम स्थित है? तो दोस्तों याद रखना चीन में है थ्री गॉर्ज डैम स्थित। अब दोस्तों चीन में है तो किस नदी पर है? यांगसी टीक्यांग नदी पर है। यांगसी टीक्यांग या यांगसी नदी या यांगसी टीक्यांग नदी पर बना हुआ है थ्री गॉर्ज डैम। और ये जो यांगसी टीक्यांग नदी है दोस्तों या यांगसी नदी है, ये एशिया की सबसे लंबी नदी है। और इसी एशिया की सबसे लंबी नदी यांगसी टीक्यांग पर दोस्तों शंघाई और वुहान शहर बसा हुआ है। याद रखना मेरे लाल एवं लाली हो। मेरे प्यारे दोस्तों, जानकारी आपको अच्छी लग रही है तो अपने फ्रेंड को भी दोस्तों शेयर करिए। मेरे दोस्तों चैनल को दोस्तों अवश्य सब्सक्राइब कर दिए ताकि आपको डेली इसी तरह के महत्वपूर्ण प्रश्न मिलते रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, बेरिंग जल संधि अलग करती है। बेरिंग जल संधि दोस्तों अलास्का को रूस से अलग करती है। बेरिंग जल संधि जो है ये अलास्का को रूस से अलग करती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए। अगर मैं पूछा दोस्तों, मैंने आपसे क्या पूछा कि बेरिंग जल संधि अलग करती है अलास्का को रूस से। अगर मैं बोलता कि बेरिंग जल संधि जोड़ती किसको है, तो दोस्तों याद रखना पूर्वी चुकची सागर को बेरिंग सागर से जोड़ती है। बेरिंग जल संधि अलग करती है अलास्का को रूस से, लेकिन जोड़ती है चुकची सागर को बेरिंग सागर से। मेरे प्यारे लाल एवं लारी हो, देखो दोस्तों ऑप्शन बी दिख रहा होगा, रूसी मुख्य भूमि को रूस के सखालीन द्वीप से दोस्तों, रूसी मुख्य भूमि को रूस के सखालिन द्वीप से अलग करती है ततर जल संधि दोस्तों। अगला प्रश्न है मेरे लाल एवं लालियो, जिब्राल्टर जल संधि यूरोप को किस महादेश से अलग करती है? तो जिब्राल्टर जल संधि दोस्तों यूरोप को अफ्रीका से अलग करती है। दोस्तों अफ्रीका अफ्रीका में कुल देश दोस्तों कितने हैं? चौवन हैं। अफ्रीका एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जहां से कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा गुजरती है। अफ्रीका महाद्वीप दोस्तों सबसे बड़ा, दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। और सबसे बड़ा महाद्वीप दोस्तों कौन सा है? एशिया है। सबसे छोटा महाद्वीप दोस्तों कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया है। याद रखना मेरे लाल एवं लालियो। मेरे प्यारे दोस्तों, हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न दोस्तों है, एकमात्र ऐसा महाद्वीप जहां से कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा गुजरती है, तो अब क्या बोलोगे? अफ्रीका ऐसा महाद्वीप है जहां से कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा तीनों गुजरती है। और अफ्रीका दोस्तों दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। दोस्तों महाद्वीप किस क्रिया के द्वारा अलग हुए हैं, ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में कि महाद्वीप किस क्रिया के द्वारा अलग हुए हैं। मेरे दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? विश्व की दोस्तों सबसे लंबी नदी दोस्तों नील नदी जो दोस्तों आपका है, ये विश्व की सबसे लंबी नदी है। विश्व की सबसे लंबी नदी क्या है? नील नदी दोस्तों। नील नदी दोस्तों देखो, नील नदी का दोस्तों, नील नदी दोस्तों, नील नदी का नाम नील पड़ता कहाँ पर है? ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो नील नदी का नाम दोस्तों सूडान की राजधानी खार्तूम में नील नदी का नाम नील पड़ता है। इससे पहले दोस्तों नील को दोस्तों दो नाम से जानते हैं, एक श्वेत नदी थी और एक ब्लू नदी थी। श्वेत नदी जो दोस्तों आपका है ये विक्टोरिया झील से निकलती है और जो ब्लू नदी है ये इथोपियाई उच्च भूमि से निकलती है और दोनों जो है वो सूडान की खाड़ी खार्तूम में जब मिल जाती है तो नील के नाम से जानती है। नील नदी का ही then दोस्तों मिस्र है। और नील नदी का मुहाना कहाँ है? तो याद रखना भूमध्य सागर में नील नदी का मुहाना है। दोस्तों काहिरा जो आपका है काहिरा, वो नील नदी के किनारे बसा हुआ है। काहिरा कौन से रिवर के किनारे बसा हुआ है? तो नील नदी के किनारे काहिरा बसा हुआ है, ये याद रखना मेरे लाली एवं लाली हो। तो नील नदी दोस्तों कहाँ से निकलती है दोस्तों? तो मैंने क्या बताया, विक्टोरिया झील से निकलती है और इथोपियाई उच्च भूमि दोस्तों। श्वेत नदी विक्टोरिया झील से निकलती है और ब्लू नदी इथोपियाई उच्च भूमि से निकलती है और दोनों मिलती है सूडान की राजधानी खार्तूम में, जहां से इसका नाम पड़ता है नील। मेरे दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, बूशमैन जनजाति अफ्रीका के किस क्षेत्र में पाई जाती है? दोस्तों एक जनजाति है बूशमैन, जो बूशमैन दोस्तों आपका है ये कालाहारी क्षेत्र में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? कालाहारी क्षेत्र में। दोस्तों पिग्मी, दोस्तों पिग्मी जो है ये कांगो बेसिन में पाई जाती है, पिग्मी जनजाति दोस्तों। और तुआरेग दोस्तों जो आपका है ये तुआरेग सहारा मरुस्थल के आसपास में पाई जाती है, तुआरेग जनजाति। देखो अफ्रीका के तीन प्रमुख जनजाति है, एक है, एक है आपका बूशमैन, दूसरा है पिग्मी और दूसरा तीसरा है तुआरेग। तो मैंने क्या प्रश्न पूछा कि बूशमैन जनजाति जो आपका है वो अफ्रीका के किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो क्या बोलोगे आप? कालाहारी क्षेत्र में पाई जाती है बूशमैन जनजाति मेरे लाल एवं लालियो। तो मेरे प्यारे दोस्तों हम बढ़ते हैं अब अगले प्रश्न की ओर। हमारा चौथी दोस्तों तैंतीसवां प्रश्न है, नील नदी का मुहाना कहाँ है? मैंने तुरंत आपको बताया था कि नील नदी का मुहाना जो आपका है ये भूमध्य सागर में है।
दोस्तों नील नदी का मुहाना कहाँ है? भूमध्य सागर में दोस्तों नील नदी का मुहाना है, याद रखना मेरे लाल एवं लालियों। हमारा अगला प्रश्न है, किस नदी बेसिन में विश्व की सबसे छोटी कद वाली प्रजाति पिग्मी निवास करती है? विश्व की सबसे छोटी कद वाली जो, जो प्रजाति है, जो जनजाति है, उसका नाम है पिग्मी। और पिग्मी दोस्तों कहाँ निवास करती है? तो कांगो बेसिन या जायरे बेसिन दोस्तों। कांगो को ही दोस्तों बोलते हैं जायरे नदी, कांगो नदी को ही बोलते हैं जायरे नदी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी और सी दोनों दोस्तों, कि विश्व की सबसे छोटी कद वाली जनजाति जो दोस्तों है आपका वो कांगो बेसिन या जायरे बेसिन में निवास करती है। देखो दोस्तों, कांगो नदी जो आपका है ये लुवालिया, लुवालिया व लापोला के संगम से निकलती है। और कांगो नदी गिरती कहाँ है? अन, अटलांटिक महासागर में दोस्तों कांगो नदी गिर जाती है। कांगो नदी दोस्तों कहाँ गिरती है? अटलांटिक महासागर में कांगो नदी गिर जाती है। कांगो नदी दोस्तों विषुवत रेखा को दो बार काटती है कांगो नदी। और इसी नदी बेसिन पर दोस्तों विश्व की सबसे छोटी कद वाली जनजाति पिग्मी पाई जाती है। दोस्तों कांगो नदी पर एक झरना भी है, स्टैनली जलप्रपात। स्टैनली वाटरफॉल दोस्तों किस नदी पर है? तो कांगो नदी पर है, याद रखना। मेरे दोस्तों विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी पर है? तो विक्टोरिया जलप्रपात दोस्तों जिम्बेजी नदी पर है। और दोस्तों कांगो नदी पर कौन सा जलप्रपात है? तो मैंने तुरंत बताया ना आपको अभी, स्टैनली जलप्रपात कांगो नदी पर दोस्तों है। और जाम्बेजी नदी पर मेरे लाल एवं लालियो कौन सा वाटरफॉल है? तो विक्टोरिया वाटरफॉल है। मेरे दोस्तों हमारा छत्तीसवां प्रश्न है, अफ्रीका का ट्रांसवाल किस क्षेत्र किस लिए प्रसिद्ध है? अफ्रीका का जो ट्रांसवाल क्षेत्र है मेरे लाल एवं लालियो, यह किस लिए प्रसिद्ध है? तो याद रखना दोस्तों, अफ्रीका का ट्रांसवाल जो आपका है वो जेबरा और जिराफ के लिए प्रसिद्ध है। किस लिए प्रसिद्ध है? जेबरा और जिराफ के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा ए दोस्तों, क्योंकि जिराफ तो कहीं ऑप्शन में है नहीं। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए, कि जेबरा के लिए प्रसिद्ध है। मेरे लाल एवं लालियो, हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते तो जानते शुतुरमुर्ग दोस्तों, शुतुरमुर्ग अफ्रीका के किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो कालाहारी क्षेत्र में पाई जाती है शुतुरमुर्ग दोस्तों। कहाँ पाई जाती है? तो दोस्तों याद रखना कालाहारी क्षेत्र में पाई जाती है। और हीरे के लिए दोस्तों जो फेमस है वो किम्बरले की खान जो दक्षिण अफ्रीका में है, ये हीरे के लिए प्रसिद्ध दोस्तों है। मेरे लाल एवं लाली हमारा सैंतीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है? तो मैंने तुरंत बताया ना आपको कि विषुवत रेखा को कांगो नदी जो दोस्तों आपका है वो दो बार काटती है। दोस्तों आप बताओ कि मकर रेखा को दोस्तों कौन सी नदी दो बार काटती है? मकर रेखा को दोस्तों कौन सी नदी दो बार काटती है, ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। और मैं बताता हूं दोस्तों आपको कि कर्क रेखा दोस्तों माही नदी को दो बार काटती है। कर्क रेखा दोस्तों किस रिवर को दो बार काटती है? तो माही रिवर को दो बार काटती है कर्क रेखा। दोस्तों हमारा अड़तीसवां प्रश्न है, किस देश में स्थित किम्बरले की खान हीरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो मैंने अभी तुरंत दोस्तों बताया था ना कि दक्षिण अफ्रीका में है दोस्तों किम्बरले की खान जो हीरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, मेरे प्यारे दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला दोस्तों प्रश्न क्या है वो देखते हैं। तो हमारा दोस्तों उनचालीसवां प्रश्न है, कालाहारी मरुस्थल किस देश में स्थित है? मेरे लाल एवं लालियों, कालाहारी मरुस्थल दोस्तों शुतुरमुर्ग के लिए प्रसिद्ध है। कालाहारी मरुस्थल किस लिए प्रसिद्ध है? तो शुतुरमुर्ग के लिए प्रसिद्ध है। और कालाहारी मरुस्थल मेरे लाल एवं लालियों कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये दक्षिण अफ्रीका में स्थित है कालाहारी मरुस्थल। दोस्तों कहाँ है? दक्षिण अफ्रीका में। विश्व का सबसे विशाल मरुस्थल सहारा है जो उत्तरी अफ्रीका में दोस्तों स्थित है। दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न मेरे लाल एवं लालियो है कि सुएज नहर का निर्माण किस देश के द्वारा करवाया गया था? सुएज नहर का निर्माण दोस्तों मिस्र के द्वारा करवाया गया था। और अगर मैं पूछूं कब करवाया गया था, तो 1869 में 1869 में सुएज नहर का निर्माण मिस्र के द्वारा करवाया गया था। सुएज नहर की लंबाई जो है वो 168 किलोमीटर है मेरे लाल एवं लालियो। सुएज नहर की लंबाई कितनी है? एक सौ अड़सठ किलोमीटर। सुएज नहर का जो राष्ट्रीयकरण किया गया था वो मिस्र के द्वारा किया गया था। कब किया गया था? तो 26 जुलाई को दोस्तों। कब किया गया था? 26 जुलाई 1956 को दोस्तों। 26 जुलाई 1956 को स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण किया गया था। और विश्व की सबसे कृत्रिम नहर जो आपका है वो स्वेज नहर ही है दोस्तों। स्वेज नहर दोस्तों भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है और स्वेज नहर बनने से यूरोप से भारत आने के लिए 7000 किलोमीटर की दूरी दोस्तों कम गई। तो स्वेज नहर का निर्माण कब हुआ? एटीन नाइनटीन सिक्स में दोस्तों, 1869 में, सॉरी दोस्तों 1869 में मैंने गलत यहाँ टाइप कर दिया। 1869 में मेरे लाल एवं लालियो स्वेज नहर का निर्माण हुआ। कब हुआ? 1869 में, याद रखना दोस्तों, सॉरी दोस्तों 1869 में स्वेज नहर का दोस्तों निर्माण हुआ था मेरे लाल एवं लालियो। अगला प्रश्न है दोस्तों, पृथ्वी पर दिन और रात की अवधि समान होती है कहाँ पर? तो भूमध्य रेखा पर, भूमध्य रेखा पर दोस्तों दिन और रात की अवधि क्या होती है? समान होती है दोस्तों। दोस्तों कहाँ पर, पृथ्वी के किस जगह पर दिन या रात छह महीने का लगातार दिन या छह महीने का लगातार रात होता है? तो ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। मेरे दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, पृथ्वी का सबसे निकटतम खगोलीय पिंड कौन सा है? चंद्रमा है। चंद्रमा का अध्ययन क्या कहलाता है? सेलेनोलॉजी दोस्तों। दोस्तों चंद्रमा का गुरुत्वीय क्षेत्र पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र का कितना है, ये आप बताओ दोस्तों कमेंट बॉक्स में मेरे लाल एवं लालियो। और चंद्रमा पर ही दोस्तों स्थित है लिबनिटीज पर्वत। मेरे दोस्तों चंद्रमा पर जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? नील एंगस्ट्रॉम थे। निम्नलिखित में किस ग्रह को सौंदर्य का देवता कहते हैं? तो शुक्र ग्रह को दोस्तों कहते हैं सौंदर्य का देवता। किसे कहते हैं? शुक्र ग्रह को कहते हैं। मेरे दोस्तों यूरोपवासी किस ग्रह की पूजा देवी के रूप में करते हैं? तो शुक्र ग्रह की पूजा दोस्तों यूरोपवासी देवी के रूप में करते हैं, शुक्र ग्रह की पूजा दोस्तों। और शुक्र दोस्तों सबसे चमकीला ग्रह दोस्तों है। दोस्तों शुक्र ग्रह दोस्तों सबसे गर्म ग्रह है। शुक्र को दोस्तों सांझ का तारा या भोर का तारा यानी कि इवनिंग स्टार और मॉर्निंग स्टार के नाम से जानते हैं। मंगल ग्रह को आयरन ऑक्साइड अधिक मात्रा में होने के कारण क्या कहते हैं? तो लाल ग्रह कहते हैं मेरे दोस्तों। और पृथ्वी को कहते हैं नीला ग्रह। मेरे दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, सबसे तीव्र गति से सूर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह कौन सा है? तो बुध दोस्तों सबसे तीव्र गति से सूर्य का चक्कर लगाता है। और बुध दोस्तों सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह भी है। हमारा अगला प्रश्न दोस्तों है, देखो सर्वप्रथम पृथ्वी के परिधि को किसने मापा था? सर्वप्रथम पृथ्वी के परिधि को मेरे लाल एवं लालियो किसने मापा था? सर्वप्रथम पृथ्वी के परिधि को तो इरेटोस्थेनीज ने मापा था दोस्तों। किसने मापा था? इरेटोस्थेनीज ने दोस्तों मापा था। हमारा अगला प्रश्न दोस्तों है, सूर्य के बाहरी परत को क्या कहते हैं? तो कोरोना कहते हैं। सूर्य के बाहरी परत को किस नाम से जानते हैं? तो सूर्य के बाहरी परत को जानते हैं कोरोना के नाम से दोस्तों। देखो दोस्तों, एक होता है फोटोस्फीयर, एक होता है क्रोमोस्फीयर। देखो फोटोस्फीयर दोस्तों सूर्य की निचली परत है और यह सूर्य की चमकीली सतह है। सूर्य का दृश्य भाग जो हमें दिखाई देता है वो फोटोस्फीयर दोस्तों है। दोस्तों देखो क्रोमोस्फीयर प्रकाश क्षेत्र और सौर संक्रमण के बीच स्थित दोस्तों कौन सा क्षेत्र है? तो क्रोमोस्फीयर है। क्रोमोस्फीयर दोस्तों अदृश्य है। हालांकि दोस्तों कोरोना दोस्तों आपका है, कोरोना भी दोस्तों हमें दिखाई नहीं देता है, यह केवल सूर्य ग्रहण के दौरान ही दिखाई देता है। कोरोना दोस्तों हमें कब दिखाई देता है? तो सूर्य ग्रहण के दौरान ही हमें दिखाई देता है। याद रखना फोटोस्फीयर, क्रोमोस्फीयर, संक्रमण क्षेत्र और कोरोना सूर्य के बाहरी परत ही हैं। मेरे प्यारे दोस्तों हमारा उनचासवां प्रश्न क्या है वो देखते हैं। तो पृथ्वी अपने अक्ष अपनी धुरी पर घूमती है। पृथ्वी अपने अक्ष पर या पृथ्वी अपने धुरी पर दोस्तों घूमती है। तो दोस्तों यह घूमती है तेईस घंटा छप्पन मिनट बारह सेकंड में दोस्तों। तेईस घंटा छप्पन मिनट दोस्तों, तेईस घंटा छप्पन मिनट और चार सेकंड में दोस्तों, तेईस घंटा छप्पन मिनट चार सेकंड में पृथ्वी अपने धुरी पर दोस्तों एक चक्कर लगाती है। पृथ्वी अपने अक्ष पर एक चक्कर लगाती है। तो इसका आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? तो बी दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी, कि पृथ्वी दोस्तों अपने अक्ष पर दोस्तों किस गति से चक्कर लगाती है? तो तेईस घंटा छप्पन मिनट चार सेकंड में एक घूर्णन करती है और इसी के कारण होता है दिन और रात का होना। पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है पश्चिम से पूरब की ओर दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और हमारा यह आखिरी प्रश्न दोस्तों है कि पृथ्वी सूर्य के इर्द गिर्द परिक्रमा करता है लगभग कितने दिनों में? पृथ्वी सूर्य के इर्द गिर्द परिक्रमा करता है लगभग कितने दिनों में दोस्तों? तो लगभग तीन सौ पैंसठ दशमलव दो पाँच दिन में दोस्तों परिक्रमा करता है पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ दोस्तों। पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ दोस्तों दीर्घवृत्ताकार मार्ग में, कौन से मार्ग में? तो दीर्घवृत्ताकार मार्ग में पश्चिम से पूरब की दिशा में परिक्रमा करता है। दोस्तों इस परिक्रमण गति के कारण ऋतु परिवर्तन होता है, दिन रात का छोटा और बड़ा होना होता है, सूर्य की किरणों का सीधा और तिरछा चमकना होता है, उपसौर और अपसौर की स्थिति का होना होता है, कर्क और मकर रेखा का निर्धारण दोस्तों परिक्रमण के कारण ही होता है और ध्रुवों पर छह माह का दिन और छह माह का जो रात होता दोस्तों है, यह भी परिक्रमण के कारण ही होता है। मेरे लाली एवं लालियो। अच्छा दोस्तों सूर्य और पृथ्वी के बीच सबसे अधिकतम दूरी जो होती है उसे अपसौर कहते हैं। तो अपसौर की स्थिति कब होती है ये आप बताओ दोस्तों कमेंट बॉक्स में। मेरे दोस्तों तो मैंने मैं आज आपको पूरा कंप्लीट डेढ़ सौ प्रश्न GEOGRAPHY के कराए दोस्तों। पार्ट वन और पार्ट टू का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you so much मेरे लाल एवं लालियो।